पाकिस्तानी टीम को भारती टीम से हार क्या मिली कि पाकिस्तानी टीम कमजोर जिमामबे से भी हार गया और चिथे वोल कप से भार हो गया है इससे आप समझ सकते हैं कि भारती टीम से हारने के बाद पाकिस्तानी टीम को इतना गहरा सत्मा लगा कि जिमामबे जिसे कमजोर दोस्तो इस हार के बाद पाकिस्ताने टीम की जम कर आलोशना हो रही है यहां तक कि पाकिस्ताने दिगजों ने भारती टीम से अब सीख लेने की सरा तक दे डाली है दोस्तो जिमांबे के खिलाफ मिली पाकिस्ताने टीम के हार के बाद जो पाकिस्ताने दिगजों ने बयान द और टीम इंडिया को लेकर जो बात कही है उसे तो हम आपको बताएंगे ही लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है पाकिस्तानी टीम किस वज़े से जिवांबे से हार गई कॉमेंट करके अपनी किमती राय जरू बताएं दोस्तो भारती टीम के हाँ तो मिली हार का जटका पाकिस्तान टीम को ऐसे लगा है कि 15 दिन पहले नियुजिलैंड में ट्राई सिरिस जीतने वाली ये टीम आज जिमबॉम्बे जैसी कमजोर टीम के सामने भी घुटने टेकती नजर आ रही है जिया आपको बता दें भारत और नियुजिलैंड के बीच मैच खत्म होने के बाद पाकिस्तान और जिमबॉम्बे के बीच रोमान चक मुकाबला पर्त के मैदान पर खेला गया दोस्तो भारती टीम ने तो नियदरलैंड को आँख खुठाने का मौका ही नहीं दिया रोहित, कोली और सुजा ने अपने धमा गेने वाज सांत के से बाहरे हैं और नहीं गेनबाज, दोस्तो जिमबॉम्बे के खिलाफ टास हारकर जब पाकिस्तान टीम पहले गेनबाजी करने आई, तो पर्त की तेज-उच्छाल वाली पीच पर सब को लगा, पाकिस्तान के गेनबाज जिमबॉम्बी को क्रीच पर ख जिन्बामबी की कमचूर गिंदबाजी के आगे पाकिस्तानी बंज़फिघ थर थर कापेंगे। ऐसा पाकिस्तानी फैंस ने कभी नएएि सोचा होगा। जहां आपको बता दे 130 रनों के लक्ष का पीछा करते हुए पाकिस्तानी बल्लेबाजी तास के पत्तों की तरह ढ़ा गई बावराजम और रिजवान की जोड़ी जिमबामबे के सामने भी फ्लॉफ रही बावराजम चार रन तो रिजवान महज 14 रन ही बना पाए उपनिंग जोड़ी फ्लॉफ होने के बाद मिडिल ओडर के बल्लेबाजों को भी जिमबामबे के गिंदबाजों ने खुल कर खेलने नहीं दिया और एक-एक रन के लिए तरसा दिया जिश्य दबाव बढ़ता गया और हालात ये हो गई कि 94 रन पर पाकिस्तान के 6 विकेट जिमबामबे ले उड़ा अब हार पाकिस्तान के बिल्कुल करीब थी टीम को 22 गेंदों में 32 रन बनाने थे और उसके पास सिर्फ चार विकेट बच लेकिन एहम मौके पर सेट बल्लेबाज सान मशूद 44 रन बनाकर आउट हो गया जिससे पाकिस्तान को बड़ा जटका लगा हाला कि मौमब नवाज ने 18 गेंदों में 22 रन बनाकर पाकिस्तान की उम्मीदों को जगाए रखा लेकिन 19 वे ओवर में नवाज भी कैच आउट हो गया जिससे पूरे पाकिस्तानी खिमे में खलबली मच गई पाकिस्तान को अंतीम एक गेंदों में तीन रन चाहिए था लेकिन साहिन अफरिदी एक ही रन बना पाए और पाकिस्तान एक बड़ा उलट फिर का शिकार बन गई एक रन से हार के साथ ही पाकिस्तान की टीम लगता दो हार के बाद इस वर्ड कप से बाहर हो गई वही आप टीम इंडिया और साथ अफरिका का सेमी फाइनल में पहुँचना लगभग तै हो गया है इसलिए उनके खेल को देखकर कुछ सीख लो या फिर डूब मरो वही दोस्तों पाकिस्तानी टीम के पूरो कप्तान इंजमाम उलहक ने भी कहा इतना घटिया पड़सन की उम्मीद हमारे टीम से नहीं थी वही पाकिस्तानी टीम के पूरो बल्लेबाज विजबा उलहक ने कहा जमाम जिसे कंजोर टीम से हारने से तो अच्छा था भारती टीम से हार जाते तो दोस्तों आप देख सकते हैं पाकिस्तान के वोलकप से बाहर होने से दिगजों का गुस्ता किस तरह फुट पड़ा है वैसे दोस्तों इस बारे में आपका क्या कहना है कॉमेंट करके अपनी कीमती राइच जरू बताना झाल